आईपीएल 2024 के लिए ऑक्शन की प्रक्रिया समाप्त हो गई। मिचेल स्टार्क सबसे महँगे खिलाड़ी बने। केकेआर की टीम ने अपने बॉलर से सबसे ज़्यादा पैसे खर्च किए। आईपीएल ऑक्शन में इस बार विदेशी खिलाड़ियों पर सभी टीमों ने जमकर पैसे लुटाए। खासकर चेन्नई और केकेआर की टीम ने तो पैसे की बारिश ही कर दी। हालाँकि इस दौरान कई ऐसे खिलाड़ी थे जिन्हें भारतीय टीम में खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन उसके बाद भी उन्हें आईपीएल में कई टीमों ने खरीदने की दिलचस्पी दिखाई। अगर हम अनकैप्ड खिलाड़ियों की बात कर लें तो बिहार के सुशांत मिश्रा को गुजरात की टीम ने अपने साथ जोड़ा है, तो वहीं साकिब हुसैन को कोलकाता की टीम ने अपने साथ जोड़ा है। इनके अलावा कई और अनकैप्ड खिलाड़ी हैं जिन्हें टीम ने अपने साथ जोड़ा, जिसके बारे में हम आगे विस्तार से जानेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं साकिब हुसैन के बारे में। साकिब को कोलकाता की टीम ने उनके बेस प्राइस 20 लाख रुपए में अपनी टीम के साथ जोड़ा। आपको बता दें कि साकिब को लेकर पहले से ही खबरें चल रही थी कि उन्हें आईपीएल में शामिल किया जा सकता है। आपको बता दें कि साकिब पहले चेन्नई की टीम में बतौर नेट बॉलर की भूमिका निभा रहे थे। कई बार उन्हें महेंद्र सिंह धोनी के साथ घूमते हुए भी तस्वीरें सामने आई। ऐसे में कहा जा रहा था कि चेन्नई की टीम उन्हें अपने साथ शामिल कर सकती है, लेकिन कोलकाता की टीम ने उन्हें अपने साथ जोड़ा है। साकिब के चयन को लेकर उनके गांव में खुशी की लहर है। हालांकि उनके गांव और उनके परिवार के लोगों को पहले से ही उम्मीद थी कि उनका बेटा इस बार कुछ अच्छा करेगा। ऐसे में हम उम्मीद करते हैं कि साकिब इस बार आईपीएल में अपना जलवा दिखाते हुए हमें दिखे। आपको बता दें कि साकिब के पिता खाड़ी देश में भवन निर्माण में मजदूरी करते हैं। उसी खाड़ी देश में बेटे को बोली लगी 20 लाख रुपए। साकिब का नाम आईपीएल के साथ साथ जुड़ने के बाद गोपालगंज में भी खुशी की लहर है। आईपीएल के मिनी ऑक्शन में दरभंगा के सुशांत मिश्रा को गुजरात टाइटंस की टीम ने दो दशमलव दो जीरो करोड़ रुपए में खरीदा। आपको बता दें कि सुशांत दरभंगा के अलीनगर प्रखंड के तुमौल के रहने वाले हैं। गुजरात टीम के साथ जुड़ने पर गांव परिवार में खुशी की लहर है। आपको बता दें कि सुशांत के पिता रांची में प्राइवेट नौकरी करते हैं। उनके दादा कृष्णनंदन मिश्र संस्कृत उच्च विद्यालय में शिक्षक थे। वर्तमान में वे रिटायर हो चुके हैं। सुशांत इन दिनों झारखंड की टीम में शामिल हैं। सुशांत इससे पहले साल 2022 में हैदराबाद की टीम का हिस्सा थे। सुशांत ने 8 दिसंबर 2021 को झारखंड के लिए लिस्ट ए मुकाबला दिल्ली के खिलाफ खेला है। इस बार के आईपीएल में बिहार की तरफ से ईशान किशन, मुकेश कुमार के साथ सुशांत मिश्रा और साकिब हुसैन अपना जौहर दिखाते हुए दिखेंगे। आइए एक नज़र डाल लेते हैं उन अनकैप्ड खिलाड़ियों के बारे में जिनके ऊपर टीमों ने करोड़ रुपए की बोली लगाई। रिजवी को आठ दशमलव चार जीरो करोड़ रुपए में चेन्नई की टीम ने अपने साथ जोड़ा है। शाहरुख खान को सात दशमलव चार जीरो करोड़ रुपए के साथ गुजरात टाइटंस की टीम ने अपने साथ जोड़ा। कुमार कुशाग्र को सात दशमलव टू जीरो करोड़ रुपए के साथ दिल्ली कैपिटल की टीम ने अपने साथ जोड़ा। शुभम दुबे को पाँच दशमलव आठ जीरो करोड़ रुपए में राजस्थान की टीम ने अपने साथ जोड़ा। वहीं यश दयाल को पाँच करोड़ रुपए के साथ रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने अपने साथ जोड़ा। रॉबिन मिंज को तीन दशमलव छः ज़ीरो करोड़ रुपए के साथ गुजरात टाइटंस ने अपने साथ जोड़ा। एम सिद्धार्थ को दो दशमलव चार ज़ीरो करोड़ रुपए के साथ लखनऊ सुपर जायंट्स ने अपने साथ खरीदा। तो वहीं सुशांत मिश्रा को दो दशमलव दो ज़ीरो करोड़ रुपए के साथ गुजरात टाइटंस ने अपने साथ जोड़ा है। सुमित कुमार को एक करोड़ रुपए में दिल्ली कैपिटल की टीम ने अपने साथ जोड़ा। कार्तिक त्यागी को साठ लाख रुपए में गुजरात टाइटंस ने अपने साथ जोड़ा है। तो ये वो अनकैप्ड खिलाड़ी थे जिन्हें टीमों ने एक मोटी रकम के साथ अपने साथ जोड़ा है। इन खिलाड़ियों का घरेलू प्रदर्शन शानदार रहा है। ऐसे में आईपीएल में इन खिलाड़ियों से टीमों को बहुत सारी उम्मीदें हैं कि वो आए और एक अपना जलवा दिखाए, क्योंकि इन दिनों जिस तरह से रिंकू सिंह का जलवा, यशस्वी जायसवाल का जलवा देश दुनिया देख रहा है, इसी तरह से इन अनकैप्ड खिलाड़ियों का भी जलवा आने वाले दिनों में हम देख सकते हैं।